हेलो फ्रेंड्स, आप हमें लाइव देख रहे हैं। तो जैसे आप सभी जानते हैं कि आजकल सर्दियों का मौसम आने वाला है और सर्दी के मौसम आते ही जो है लोगों को काफ़ी पेन होने लगता है मसल्स में। तो फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये टोटली चाइना मेड है। पहले हम आपको प्राइस बता दें, आप चाहे लोकल मार्केट से ख़रीदो या ऑनलाइन ख़रीदो, प्राइस लगभग बराबर है। डिस्ट्रीब्यूटर रेट जो है फ्रेंड्स ये 140 से 150 का पड़ जाता है। नॉर्मल फार्मेसी की दुकान से आप खरीदोगे 220 से लेकर 300 रुपए के बीच पड़ जाएगा। और आप अगर चाहो तो ऑनलाइन भी आपको मिल जाता है, तो ऑनलाइन आपको सेम प्राइस रेंज में मिल जाएगा। हम इसकी टेस्टिंग करके दिखाते हैं कि ये एक्चुअल में कैसा प्रोडक्ट है और ख़रीदने लायक है भी सही कि नहीं। तो फ्रेंड्स, इसमें जो है एक प्रकार की जेल होती है, यानी कि आप कह सकते हैं जेल टाइप है, पानी इसमें नहीं होता। और हम जो है अपने कई हमारे ख़राब भी हो गए, हम इसको काट कर टीयरिंग करके भी दिखाएंगे कि ये एक्चुअल में क्या है। तो फ्रेंड्स, इसको चलाने से पहले हम आपको इसके थोड़े से Positive और Negative Point या प्रिकॉशन बता दें। आपने जो है इसको आ, अगर ये थोड़ा सा लीक करे तो आप इसको इस्तेमाल ना करें और इसको प्रेशर ना दें, यानी कि इस पर हैवी ऑब्जेक्ट इसमें ना डालें। तो ये कुछ प्रिकॉशन जो है इस बॉक्स में आ, लिखी हुई है कि, और इसमें जो है फ्रेंड्स इसको किसी भी प्रकार के आ, कटर से ना टच करें तो ये कट जाएगा। और इसके अलावा जो है इसमें अगर टेक्निकल डिटेल नहीं लिखी हुई है तो इसका जो एमआरपी जो कंपनी ये लिखती है साढ़े सात सौ लिखती है, बहुत ही ज़्यादा प्राइस बताती है। अगर हम इसके आ, देखें कि ये पाँच सौ वाट इसमें लगा हुआ है, क्योंकि 500 वाट ये सिर्फ पाँच मिनट में जो है फ्रेंड्स इसका temperature बढ़ जाता है और हम इसका temperature आपको टेस्ट भी करके दिखाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, एक बात और आपने ध्यान रखनी है कि जो इसके साथ तार आती है आपने वही इस्तेमाल करनी है। कईयों का जो ये होता है सॉकेट थोड़ा सा डिफरेंट होता है और बहुत मुश्किल से जाता है। और दूसरी बात जो है फ्रेंड्स कि ये कई बार जो है heating के कारण या तो ये गल जाता है या तार भी गल सकती है। तो तार अच्छी हो तो बेहतर है, नहीं तो आप प्रिकॉशन रखें, क्योंकि ये इतना गर्म हो जाता है 80 टू 90 डिग्री temperature मैक्सिमम इसमें जा सकता है। तो हमने एक आ, लगाने से पहले आपको हम temperature दिखा दें, जिससे सराउंडिंग temperature आप ये देखिए, कमरे का temperature 26 है, ये हमने अभी पाँच मिनट पहले इसको चलाया है और इसका temperature 52 है। दूसरे वाले को हमने आधा घंटे पहले चलाया था और इसका आप देख सकते हैं 38 डिग्री सेंटीग्रेड temperature है। एक को हम ऑन कर देते हैं साथ में आपके सामने टेस्ट करने के लिए, दूसरा भी हम लगाने की पूरी कोशिश करते हैं, क्योंकि ये तार भी गल सकती है अगर ज़्यादा कम, यानी कि तार का मटेरियल अगर अच्छा ना हो तो ये प्लास्टिक को भी गला सकता है। तो ये आपने हमेशा प्रिकॉशन रखनी है। और दोनों जो है फ्रेंड्स 500 वाट की है। जब ये गर्म होता है तो आ, ट्यूब जो है फ्लक्चुएट करने लगती है, तो ये नॉर्मल है। अब ये हीटिंग हो रहा है तो हम आपको थोड़ा बहुत दिखा देते हैं टेम्परेचर कैसे बढ़ रहा है। ये देखिए, इसमें हम आपको दिखा रहे हैं सेकंड बैग का temperature 64 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच रहा है। दूसरे वाला का जो है अगर आप देखेंगे 49 हो गया। और हम जो है टाइमर रखना भूल गए, नहीं तो हम टाइमर <laughs> भी दिखाते हैं आपको कितने मिनट में इतना टेम्परेचर इसका बढ़ रहा है। तो चलिए फ्रेंड, जब तक ये गर्म होता है हम इसके Negative Point बता दें। तो होता क्या है फ्रेंड्स, इसमें ऑटो कट होता है कि 80 या 90 डिग्री temperature पहुंचने के बाद अपने आप बंद हो जाए। बट कई बार क्या होता है कि हम भूल ही जाते हैं, जैसे हम जो है लगाकर भूल सो जाते हैं तो 12-12 घंटे तक ये इसके साथ रह जाता है ऑन। तो उस केस में क्या होता है कि इसके अंदर वाला जो सर्किट होता है वो खराब हो जाता है, वो कह सकते हैं डिस्टर्ब हो जाता है, प्रॉपरली काम नहीं करता। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये फूल गया है, यानी कि ये अब हम गर्म करते हैं तो गर्म ही नहीं होता प्रॉपर, ना इसका ऑटो कट बंद होता है। तो ये जो है फ्रेंड्स, आपको सावधानी रखनी है कि इसको लगाकर नहीं भूलना है। बार बार आप लगा के भूल जाते हैं तो ये इसका सर्किट खराब हो जाता है, फिर ये प्रॉपरली गर्म नहीं होगा। तो हम अब चेक कर लेते हैं temperature कितना है, 74 सेंटीग्रेड के करीब है। और दूसरे वाले का देखिए फ्रेंड्स, 60 डिग्री के आसपास आप कह सकते हैं। और अगर हम आपको दूसरे सेंसर से करके दिखाते हैं, ये इंफ्रारेड, ये थर्मामीटर सेंसर है, यानी कि बॉडी का temperature नापने वाला है। तो इससे देखते हैं, ये देखिए ऑटो कट हो गया, लाइट बंद हो गई है। अब दूसरे का भी गर्म होगा ये, तो कोशिश करते हैं। ये शायद लिक्विड पता नहीं कैसे आ गया, तो इसको हम बाद में चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स अब जो है ये देखिए, ये करता है थोड़ा बहुत, अगर आप फील कर सकते हैं आवाज़ को।
तो शायद आपको टेम्परेचर दिखाते हैं। मैक्सिमम जो टेम्परेचर है इसका 80 डिग्री सेट किया गया है। ये देखिए आप 80 डिग्री के आसपास है, यानी कि 80 डिग्री पहुंचते ही ये अपने आप कट हो जाएगा। जबकि हम दूसरे का देखें तो दूसरे का टेम्परेचर आप अगर देखेंगे ये भी 80 डिग्री तक पहुंचने वाला है। तो देखते हैं ये कब बंद होता है। ऊपर जो है 77 दिखा रहा है और यहाँ नीचे 71 है, तो यहाँ पर ज़्यादा हीटिंग है, तो इसका मतलब इधर जो है आपकी हीटिंग कॉइल होनी चाहिए। तो ये देखिए, ये भी आप इसकी आवाज़ होता है। तो फ्रेंड्स, हमने यूट्यूब में कई लोगों की वीडियो देखी, तो लोग क्या कर रहे हैं कि पकड़ के दिखा रहे हैं, दबा के दिखा रहे हैं, चला कर दिखा रहे हैं। फ्रेंड्स, ये ख़राब होने वाली चीज़ है, आपको इसको ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाना है। और दूसरी बात जो है फ्रेंड्स कि अगर बाय चांस ये ख़राब हो जाए तो इसको फेंक देना है, रिपेयरेबल नहीं है, ये रिपेयर नहीं हो सकता है। तो ये देखिए कैसी ये आवाज़ कर रहा है, तो आप फील कर सकते हैं। और ये ऑटोमेटिकली कट हो गया। आप जो है हम आपको ये दिखाते हैं कि आ, क्या टेम्परेचर है इसका। तो अगर आप ये देखेंगे इसके बिल्कुल पास में जो है 77 दिखा रहा है, इधर जो है इसको ठीक बिल्कुल सेंटर के पास 80 डिग्री है, यानी कि यहाँ पर जो है अगर टेम्परेचर 80 डिग्री आ जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, चलेगा नहीं। तो इसको आप हटा दीजिए पीछे से बंद करके। तो ये था फ्रेंड्स इसके रिव्यू। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। हमने जो है इसको कम से कम पाँच दस प्रोडक्ट ये खरीदे हैं और एक साल तक ये चल जाता है। और ख़राब भी हमारी गलती से ही होता है कि आपको एक तो इसको किसी प्रकार के नोकीले औजार से या चाकू या कैंची बिल्कुल भी टच नहीं करना है। दूसरा, इसको पानी में बिल्कुल भी सोखना नहीं है, पानी में नहीं गिराना। तीसरा, इसको बॉडी के नीचे जैसे हम ये दिखा रहे हैं ऊपर रखना है, इसको दबा के नहीं करना। अगर आप बॉडी के नीचे दबाओगे तो इसका सर्किट जरूर खराब होगा। और तीसरा जो है फ्रेंड्स, जैसे ये है रात भर ये आप यूं लगाकर आप भूल ना जाए, लगातार इसमें लगा रहेगा तो इसका सर्किट जो है खराब हो जाता है। कई बार ये चीज़ जल जाती है, ये गल जाता है या ये पिन टूट जाती है, ये इस तरह से ये खराब होता है। इस पर किसी प्रकार की कोई वारंटी गारंटी कहीं से नहीं मिलती। एक बार खराब हुआ तो पूरी तरह से खराब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था। इसमें भी कई वैरायटियां आती हैं, जैसे एक तो ये आपका नॉर्मल हो गया, और कईयों में क्या होता है कि इस पर फर लगा होता है, एक प्रकार का कपड़ा टाइप लगा होता है। तो फार्मेसी वाले कह रहे हैं कि उसमें मज़ा नहीं आता, उसमें ज़्यादा हीटिंग नहीं होती है। तो इसका आप टेम्परेचर देख रहे हैं 80 डिग्री है।
तो स्टार्टिंग में जो है आपको थोड़ा बहुत गर्म लगेगा और टेम्परेचर भी बड़ी तेज़ी से गिर रहा है, क्योंकि आसपास का जो टेम्परेचर है अगर आप देखेंगे कमरे का टेम्परेचर तो 26 डिग्री है। और ये देखिए दो मिनट पहले ये 80 दिखा रहा था, ये शायद फिर से हमें करना पड़ेगा। ये हमारा सेंसर 65 दिखा रहा है अब। तो जस्ट पाँच मिनट या दस मिनट तक ही आप इसको हीटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है इसका टेम्परेचर वापस नॉर्मल हो जाता है, फिर आपको वापस गर्म करना पड़ता है। तो ये 500 वाट की इसमें हीटिंग कॉइल्स लगी हुई हैं, तो आप इसको ज़रूर use कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स हमारे पास टाइनोर ब्रांड का heating pad भी है और ओके heating pad भी है। इस दोनों का हम आने वाले टाइम में कंपैरिजन करके दिखाएंगे, रिव्यू करके दिखाएंगे। तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिए, कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये प्रोडक्ट आपको ऑनलाइन भी मिल रहा है और लोकल मार्केट में भी मिल रहा है, प्राइस दोनों में बराबर है, तो आपको जहां से पसंद हो आप वहां से खरीद सकते हैं। हम वीडियो के नीचे लिंक डाल देंगे। आते जाते हम एक बार टेम्परेचर और दिखा देते हैं। बड़ी तेज़ी से टेम्परेचर गिर रहा है, जो कि हमें पहले नहीं पता था कि इतनी तेज़ी से इसका टेम्परेचर डाउन हो जाता है। तो 62 हो गया है, यानी कि अराउंड 20 सेंटीग्रेड गिर चुका है सिर्फ चार या पाँच मिनट में। तो ये था फ्रेंड्स ऑल अबाउट। धन्यवाद।